गुड इवनिंग एवरीवन, मैं Satyam Tiwari आप सभी का स्वागत करता हूं Agri Journey YouTube channel में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे यहाँ पे बात करने वाले हैं कि आप सभी को यहाँ पे एक चीज़ तो पता है कि आपकी Counselling की जो डेट है वो ऑफिशियल रिलीज कर दी गई, ठीक है। dahet की, pvft की, दोनों की यहाँ पे जो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है नानाजी देशमुख की, भले अभी क्रिप्स ऑनलाइन के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपका शेड्यूल यहाँ पर रिलीज किया जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि अभी आपका शेड्यूल यहाँ पर रिलीज नहीं हुआ है कि Choice Filling कब होगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा, अलॉटमेंट कब होगा, ये डेट्स अभी मेंशन की जाएंगी। तो dahet की अलग से होगी, pvft की भी अलग से होगी और आपका क्राइटेरिया यहाँ पे मेंशन किया जाएगा। थोड़ा सा वेट करो। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम बात करेंगे कि क्या क्या चीजें जो है इस बार आपकी Counselling में न्यू रहने वाली है, वो भी यहाँ पे बात करेंगे। क्या इंटरेस्टिंग जो है इस बार यहाँ पे आपकी Counselling में हो सक, हो सकता है, ठीक है। और डेट्स को यहाँ पे बात करेंगे लेकर बहुत मैटर करती हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट कि आपकी यहाँ पे documents कौन कौन से लग रहे हैं जिनको आपको प्रिपेयर करवाने की बहुत ज़्यादा यहाँ पे जरूरत यानी नीड बहुत ज़्यादा पड़ने वाली है। तो documents की भी यहाँ पे बात करेंगे, कैसे उन documents को आप प्रिपेयर करवा सकते हो, वो सारी डिटेल्स में इस वीडियो में जानने वाले हैं, ठीक है। क्या कुछ नया हो सकता है pvft dahet में, इस सब सारे डिटेल्स में आपको देखने को मिल जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट्स नए हो तो आप सभी को पता है कि अगर आपको वीडियो से कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगता है तो वीडियो को आपको जो है लाइक करना है और चैनल को अगर नए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना। बाकी कमेंट बॉक्स ओपन है, आपको यहाँ पर पर्सनली मैं रिप्लाई करता हूँ, तो आप कमेंट करके अपना जो है क्वेश्चन मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए आइए फिर स्टार्ट करते हैं।
तो जैसा कि आप सभी ने ये नोटिस देखा होगा, ठीक है, जो आपकी नानाजी देशमुख की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आज जो है ये दोपहर ग्यारह बारह के आसपास ये आपका नोटिस जो है रिलीज़ कर दिया गया था। तो इसमें आप देख सकते हो सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे एक बात जो मैं यहाँ पे बता दूँ आप सभी को, ठीक है, कि बीबीएससी और एएच की जो आपकी Counselling है, ठीक है, वो यहाँ पे सोलह बारह दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो रही है। यानी आपकी जो अभी सोलह तारीख आएगी इससे आपकी ओनली बीबीएससी और एएच की है ना, इसके बाद आपकी बीबीएससी की और आपकी फिर एनिमल हस्बेंड्री का डिप्लोमा है, फिर आपकी डेयरी टेक्नोलॉजी की, ये अलग अलग डेट्स यहाँ पे मेंशन की हुई है। अच्छा, यहाँ पे चेंजेस क्या है भाई, ये चीज़ें तो आप सभी को यहाँ पे पता है, बट यहाँ पे इसमें चेंजेस क्या देखने को मिल रहा है इस बार। तो सबसे बड़ा चेंजेस यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है कि Counselling बहुत यहाँ पे अलग अलग हो रही है। आप देख सकते हो सबसे पहले यहाँ पे बीबीएससी की सबसे पहले Counselling हो रही है, यानी सोलह बारह दो हज़ार बाईस को यहाँ पे सबसे पहले बीबीएससी की Counselling हो रही है। इसके बाद आप देख सकते हो बीएफएससी, यानी यहाँ पे दस एक दो हज़ार तेईस में आपकी बीबीएफसी की Counselling हो रही है। ये सबसे बड़ा यहाँ पे जो है चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि सोलह तारीख के आसपास आपकी यहाँ पे इसकी Counselling हो रही है और अगले महीने की एक तारीख से आप जो है दस तारीख से आपकी बीएफएससी की Counselling होगी। यानी सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ पे आप देख सकते हो उसमें कि आपको Counselling के लिए यहाँ पे अलग-अलग रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। यहाँ पे स्पेशली मेंशन किया हुआ है नोटिस में, आप लोगों ने रीड नहीं किया होगा। आप यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ बीबीएससी एंड बीएफएससी और यहाँ पे dahet के लिए और डेयरी टेक्नोलॉजी के लिए, इनके लिए आपको अलग-अलग रजिस्ट्रेशन कराने पड़ेंगे भाई।
ये स्पेशली मेंशन किया हुआ है क्राइटेरिया, ठीक है, आपको अलग-अलग डिग्री प्रोग्राम्स के लिए अलग-अलग रजिस्ट्रेशन कराने पड़ेंगे। यानी आप यहाँ पे देख सकते हो कि 16/12/2022 से अगर आपकी pvft की Counselling स्टार्ट होगी, अगर आपको BBSc and animal husbandry जो आप देख सकते हो आपकी डिग्री प्रोग्राम्स होता है, अगर आपको इसमें Counselling में पार्टिसिपेट करना है तो आपको क्रिप्स ऑनलाइन की ऑफिशियल वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। ये बात याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात ये निकल के आती है कि अगर आप रजिस्ट्रेशन आपके जो है 16 तारीख से ही स्टार्ट हो जाएंगे, आपका Counselling का अभी शेड्यूल जो है रिलीज किया जाएगा। आपकी नानाजी देशमुख की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आपका शेड्यूल जारी किया जाएगा। उसमें अभी आपकी मे बी मेरे को लग रहा है कि BFSc की कोई भी जानकारी मेंशन नहीं होगी, ठीक है। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट एक और बात निकल के आती है कि यहाँ पे अलग-अलग मैंने आपको बताया रजिस्ट्रेशन अलग-अलग करना पड़ेगा, उसकी फीस भी आपको कैटेगरी मेंशन कर दी जाएगी। अभी आपकी पीडीएफ आ जाएगी, उसमें आपकी यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, आपकी Choice Filling की डेट अलग मेंशन रहेगी, ठीक है, कि आपको कब जो है रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आपको कब आपकी Choice Filling यानी कॉलेजेस को लॉक करना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, कब आपको कॉलेजेस को लॉक करना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब करना है, मतलब टोटली आप ये मान के चलिएगा कि आपकी 15 दिन में एक Counselling यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। 15 से 20 दिन का टाइम लगने वाला है इसमें आपकी टोटली जो pvft की Counselling है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। इसके जस्ट बाद आपकी BFSc की जो है Counselling स्टार्ट होगी, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे नई बात क्या देखने को मिल रही है, आप सभी को एक बात पता है कि प्रीवियस ईयर में आपकी pvft की Counselling यहाँ पे थर्ड राउंड तक होती थी, बट यहाँ पे इस बार आपकी Counselling यहाँ पे ओनली 2 राउंड में हो रही है, मतलब फॉर्म बहुत कम डले हुए हैं। ये बात याद रखना, कंपटीशन भी कम होगा, ठीक है, 100%। अभी आपका ये, अ, अप्रॉक्स कितने फॉर्म डले डले हैं ये जानकारी अभी वेबसाइट जो आपकी पीबी है इसने मेंशन नहीं की हुई है। और सबसे इंपॉर्टेंट कि आपकी टॉप 10 स्टूडेंट्स की लिस्ट भी यहाँ पे नहीं निकाली है, तो आप थोड़ा सा क्या कर सकते हैं, टोल फ्री नंबर पर कॉल करें, थोड़ा सा प्रेशर क्रिएट करें, ठीक है, जल्दी वो रिलीज कर देंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है 2 चरणों में आपकी Counselling जो है यहाँ पे संपन्न होगी, मतलब आपकी यहाँ पे थर्ड राउंड सेकंड राउंड कुछ भी नहीं होने वाला। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे dahet की भी अपन बात करते हैं तो dahet के स्टूडेंट्स के लिए भी यहाँ पे आप देख सकते हो ओनली 2 चरण होंगे, मतलब यहाँ पे वैकेंट और मॉपअप कोई भी राउंड यहाँ पे नहीं होने वाला, मतलब ये सारी चीजें आपकी ओनली 2 राउंड में कंप्लीट कर देंगे भाई। आप देख सकते हो यहाँ पे डिप्लोमा का और आपके डेयरी टेक्नोलॉजी का, इनकी Counselling आपकी 23 तारीख से स्टार्ट हो रही है, मतलब इनका भी शेड्यूल जो है यहाँ पे। बट सबसे पहले एक बात याद रखना, सबसे पहले शेड्यूल जो है आपका यहाँ पे किसका रिलीज किया जाएगा, pvft का। इसके बाद आपका dahet का जो है शेड्यूल रिलीज किया जाएगा, उसमें सारी चीज आपकी मेंशन रहेंगी क्या क्या। और एक बात और, अगर आपने documents नहीं कंप्लीट करा है तो अभी आपको documents की मैं लिस्ट बताने वाला हूँ, कौन कौन से documents बहुत यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपने नहीं कंप्लीट करा है तो आपको पता है आज आपकी जो है, अ, समथिंग 8 या 9 तारीख होगी, ठीक है, तो आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है, तो documents को प्रिपेयर करके रखें और कौन-कौन से कितनी कितनी फोटोकॉपी करानी है ये भी सारी जानकारी आपको बताने वाला हूँ।
बट यहाँ पे नया क्या था वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया कि आपको रजिस्ट्रेशन अलग-अलग कराने पड़ेंगे। और रजिस्ट्रेशन की फीस की बात करूँ तो अप्रोक्स यहाँ पे आपकी पाँच सौ रुपये के आसपास आपकी फीस रहने वाली है। हो सकता है भाई थोड़ा सा क्या, बाकी जनरल की अगर मैं बात करूँ तो पाँच सौ रुपये आपको यहाँ पे फीस लगने वाली है। और S C S T category के लिए मे भी थोड़ा सा ढाई सौ रुपये के आसपास या ओबीसी के लिए ढाई सौ रुपये यहाँ पे फीस रह सकती है। देखते हैं आपका काउंट। अब हम यहाँ पे बात करते हैं आपकी स्कॉलरशिप को लेकर, जो कि आपको याद रखना है। खासतौर से यहाँ पे डाहेट के जो स्टूडेंट्स हैं उनको प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन लेने से पहले ये बात याद रखनी है जो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। थोड़ा सा pvft के स्टूडेंट थोड़ा सा वेट करें, मैं उनको documents की लिस्ट भी बताऊंगा और डाहेट के स्टूडेंट्स को भी documents की लिस्ट बताऊंगा। बट pvft जो आपके डाहेट के स्टूडेंट्स हैं उनको प्राइवेट कॉलेज लेने से एक बात याद रखनी है। कौन सी बात है? क्योंकि आपके प्राइवेट कॉलेजेस भी चॉइस फिलिंग में एलिजिबल माने जाते हैं, ऐड होते हैं, ठीक है, सीधी सी बात है। तो यहाँ पे क्या होता है कि अगर चॉइस आपको कॉलेजेस मिलते हैं फ्री सीट पे भी आपको यहाँ पे जो है प्राइवेट के कॉलेजेस अलॉट होते हैं और पेमेंट सीट पे भी यहाँ पे आपको कॉलेजेस अलॉट होते हैं प्राइवेट। तो आपको क्या करना है, अगर आपको पेमेंट सीट पे अलॉट होते हैं तो आपको पता है फीस बहुत ज़्यादा रहती है भाई, आपकी अप्रोक्स पैंतालीस से अड़तालीस हज़ार के आसपास आपकी पेमेंट सीट मतलब टोटल एक साल की फीस रहती है डाहेट की, जो कि बहुत ज़्यादा होती है। और स्कॉलरशिप की अगर बात करूँ, मैं यहाँ पे स्कॉलरशिप से ही संबंधित बात करने वाला था मैं आप लोगों से, तो स्कॉलरशिप आपकी कॉलेजेस में अगर आपको प्राइवेट कॉलेजेस अलॉट होते हैं तो ये मान के चलिएगा प्राइवेट कॉलेजेस वाले कभी भी स्कॉलरशिप नहीं देते हैं। ये उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपको स्कॉलरशिप देते हैं या नहीं देते हैं, है ना, उनके ऊपर कोई भी प्रेशर नहीं होता है। तो ये आप मान के चलिएगा 99.9% के प्राइवेट वाले स्कॉलरशिप नहीं देते हैं। तो कॉलेज लेने से पहले एक बात याद रखना, ठीक है। और गवर्नमेंट कॉलेज में आप सभी को यहाँ पे एक चीज़ पता है कि आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है, हॉस्टल वगैरह भी मिल जाते हैं डाहेट को। अगर pvft की मैं स्कॉलरशिप की बात करूं तो आप सभी को यहाँ पे पता है कि pvft के स्टूडेंट्स के लिए वो भले ही ओबीसी के हों या आपके एससी एसटी या आपकी जनरल कैटेगरी से कोई भी स्टूडेंट्स हो, उनको कॉलेजेस में अगर मेधावी छात्र योजना का लाभ मिलता ही मिलता है सभी स्टूडेंट्स को, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ आप सभी को एक चीज पता है कि आप अगर मैं यहाँ पे बात करूं आपकी ओबीसी और यहाँ पे जो आपके एससी एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट्स होते हैं, ठीक है, उनके लिए यहाँ पे जो है स्पेशल उनके लिए स्कॉलरशिप होती है। आप सभी को पता है उनको कैटेगरी स्कॉलरशिप भी मिलती है। बाकी अगर उनके ऊपर डिपेंड करता है कि उनको कैटेगरी स्कॉलरशिप लेनी है या उनको आपकी मेधावी छात्र योजना लेनी है। बेसिकली अगर बात करूँ मैं तो ओबीसी स्टूडेंट्स के लिए पोस्ट मैट्रिक भी होती है आपकी स्कॉलरशिप और एससी एसटी कैटेगरी में आपकी कैटेगरी स्कॉलरशिप भी होती है, ठीक है। तो ये सभी चीज आपको पता है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपकी कॉलेजेस में क्या होता है कि अगर आपको सेमेस्टर बैक होती है, ये बात याद रखना, नोट कर लें, अगर किसी भी स्टूडेंट्स की कॉलेजेस में सेमेस्टर बैक होती है मतलब ईयर बैक होती है, ईयर बैक का मतलब क्या होता है कि अगर आपकी किसी भी सब्जेक्ट में मैक्सिमम पाँच से ज़्यादा अगर आप किसी सब्जेक्ट में फेल हो जाते हो तो फिर आपकी आपको किसी भी प्रकार की स्कॉलरशिप कॉलेजेस में नहीं मिलती है, ये बात याद रखना। खासतौर से आपकी मेधावी छात्र योजना तो बिल्कुल बंद हो जाती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो सोच समझ कर यहाँ पे डाहेट के स्टूडेंट जो हैं कॉलेजेस में एडमिशन लें। और ये सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे बात है कि अब प्राइवेट कॉलेज में आपकी स्कॉलरशिप मिलना या ना मिलना वो उनको ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो सोच समझकर कॉलेज को फिल करना। अब यहाँ पे अपन बात करते हैं documents को लेकर। मैंने चेंजेस तो जो चेंजेस थे वो आपको यहाँ पे बता दिए कि क्या-क्या चेंजेस हैं आपको। और रजिस्ट्रेशन आप नोटिस को पढ़िएगा, रजिस्ट्रेशन आपको जो डिग्री प्रोग्राम्स आप करोगे उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा और उसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया स्पेशली मेंशन करेगा, क्योंकि आपकी यूनिवर्सिटी ने सारे डिटेल्स मेंशन की हुई है। और थोड़ा सा वेट करें, आपका सारे डिटेल्स यहाँ पे मेंशन हो जाएंगे पीडीएफ के माध्यम से। अब ये आपकी पूरी जानकारी इसमें नहीं की गई है, बस उनने यहाँ पे थोड़ा सा अपने को अपडेट किया है कि आपकी Counselling यहाँ पे 16 तारीख से स्टार्ट होने वाली है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलिए आइए फिर documents के बारे में बात करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। documents के बिना कुछ भी नहीं होने वाला। अगर एक भी documents आपका Counselling में नहीं है तो आप Counselling के लिए एलिजिबल नहीं माने जाओगे, ठीक है। इसलिए चलिए documents को यहाँ पे समझते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं आपके यहाँ पे ये documents की लिस्ट मैंने जो है प्रिपेयर की हुई है। तो यहाँ पे एक बात नोट जो मैंने लिखा हुआ है आप देख सकते हो, यहाँ पे नोट में आपको दो दो फोटोकॉपी, मैं जो भी documents आपको यहाँ पे बताऊं उसकी दो दो फोटोकॉपी आपको करा के रख लेनी है, करानी ही करानी है, दो दो फोटोकॉपी। अगर मैं यहाँ पे pvft और रिजल्ट की मार्कशीट की बात करूंगा तो आप इसको दो फोटोकॉपी आपको करानी ही करानी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ आपको याद रखना। नोट इसलिए मैंने पहले लिख दिया क्योंकि मैं बार बार आपसे नहीं बोलूंगा कि आपको इसकी दो फोटोकॉपी, दो फोटोकॉपी, ठीक है। तो आइए सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं आपकी जो है कि आ, कौन सा सबसे पहले यहाँ पे documents इंपॉर्टेंट है। तो सबसे इंपॉर्टेंट लिखते जाइएगा और इसी प्रकार से आप सेट कीजिएगा क्योंकि Counselling में सारे documents आपके इसी टाइप से लगने वाले हैं। तो सबसे फर्स्ट पे नंबर पे रखते हो आप pvft के आपके रिजल्ट की मार्कशीट को, ठीक है, दो फोटोकॉपी। सेकंड नंबर पे आपके टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट, ठीक है, ये आपकी कॉलेज में आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पर रिजल्ट का मतलब है कि आपके कितने नंबर pvft में आए हुए तो वो आपको निकलवाने पड़ेंगे, ठीक है। इसके बाद आपके कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ये कहाँ से बनता है भाई, ये बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट है। तो भाई कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपने जहाँ से ट्वेल्थ की होगी वहां से आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनेगा, मतलब जो भी आपका क्लास टीचर रहा होगा उससे आपको जाके बोलना पड़ेगा, तो आपको यहाँ पे कैरेक्टर सर्टिफिकेट बन जाएगा, ठीक है। माइग्रेशन सर्टिफिकेट भैया आपके ट्वेल्थ की मार्कशीट के साथ ही आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट मिलता है, अगर नहीं मिला है तो आप इसको ऑनलाइन निकलवा सकते हो, आराम से निकल जाता है, ठीक है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है भाई किस पर, फोटो पर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। फोटो क्या है कि फोटो आपकी नाम और डेट वाली होनी चाहिए, मतलब तीन महीने से ज़्यादा पुरानी यहाँ पे फोटो नहीं होनी चाहिए, तो फोटो आपकी नाम और डेट वाली रहनी चाहिए। ये यहाँ पे मैटर नहीं करता कि आपने जो एडमिट कार्ड में फोटो लगाई थी वो यहाँ पे ज़रूरी है, वो ज़रूरी नहीं है, बट क्या है कि अगर वो मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है, बाकी आप यहाँ पे नई फोटो भी ले सकते हो, ठीक है। जाति प्रमाण पत्र हो गया भाई, तो जाति प्रमाण पत्र आप ओबीसी या एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, बाकी जनरल के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र मैटर नहीं करता है।
ठीक है। तो आपको जाति प्रमाण पत्र जो अगर ओबीसी एससी एसटी का तो उनके लिए यहाँ पे मैटर करता है, ये सभी के पास भी होता है बेसिकली, ठीक है। बाकी डोमिसाइल सर्टिफिकेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, खासतौर से जो आपके एमपी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट बहुत ज़्यादा मैटर करता है। स्थायी निवास प्रमाण पत्र, ठीक है, ये आपको फोटोकॉपी इसकी लेके जानी है, दो दो फोटोकॉपी, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे गैप सर्टिफिकेट। गैप सर्टिफिकेट मतलब आपने अगर कहीं भी कोई भी मतलब प्रिपरेशन वगैरह की हो, कहाँ से प्रिपरेशन की है आपने, क्या किया हुआ है, दो गैप अगर लिया है तैयारी की है तो वो आपको यहाँ पे मेंशन करना रहता है। और जनरली ये गैप सर्टिफिकेट आपका तहसील से बन जाता है, जो आपकी तहसील होती है आसपास की, वहाँ पे आपका दो सौ रुपये में ये आराम से बन जाता है। आपके एडवोकेट से बोलना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन कर देता है। बस आपको आधार कार्ड और अपनी मार्कशीट लेके जानी पड़ेगी उसके पास, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे मेडिकल सर्टिफिकेट, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपके कॉलेजेस में भी documents लगते हैं और Counselling में भी लगेंगे, मतलब दो सेट आपको लेके जाने हैं, तो एक सेट आपका, एक सेट जो रहेगा वो सेट आपका कहाँ लग जाएगा, Counselling में। एक सेट आपको जो रखना पड़ेगा वो आपका कॉलेज में, जब आपको जो भी कॉलेजेस अलॉट होगा वो सेट आपको कॉलेजेस में लगेगा। बाकी एक सेट आपको ओरिजिनल का लेके जाना है, वो भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में मतलब चेक करते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं मेडिकल सर्टिफिकेट की भाई। तो मेडिकल सर्टिफिकेट में ये आपका जो है बहुत ज़्यादा मैटर करता है। इसमें ब्लड ग्रुप आपको चेक करवाना पड़ेगा कि मेरा कौन सा ब्लड ग्रुप है, वो सारी चीज़ आपको मेंशन करनी रहेगी। गवर्नमेंट डॉक्टर के यहाँ से आपको सर्टिफाइड तरीके से मेडिकल सर्टिफिकेट बनता है, ठीक है। चार पाँच सौ रुपये लगते हैं, ये आराम से बन जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट। भाई इनकम सर्टिफिकेट अगर आपका है तो अच्छी बात है, नहीं है तो पिताजी का भी चल जाता है income certificate. Aadhaar card only आपका ही चलेगा भाई, तो ये आधार कार्ड भी आपको निकलवा लेना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं भाई टोटल आपके आ, मेरे को लग रहा है इतने documents भाई, आपके टोटल टेन documents यहाँ पे लगने वाले हैं। तो इनको आप लिख के रख लें कि भाई कौन कौन से documents की कितनी कितनी फोटोकॉपी भाई, क्योंकि अगर आपकी यहाँ पे Counselling की डेट आई चुकी है तो बिल्कुल यहाँ पे सारे डेट्स मेंशन रहेंगे। सबसे पहले आपका यहाँ पे क्रिप्स ऑनलाइन की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन में भी दो से तीन दिन या रजिस्ट्रेशन चलेगा, ठीक है। इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन के बाद क्या होता है, ठीक है, फिर यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के बाद आपका क्या होता है, रजिस्ट्रेशन के जस्ट बाद आपके कॉलेजेस लॉक होते हैं। उसी दो से तीन दिन के अंदर आपको क्रिप्स ऑनलाइन पर आपका आईडी पासवर्ड क्रिएट होगा। ये सभी चीज़ें मैंने आपको बताई हुई थी, ठीक है। तो क्रिप्स ऑनलाइन पर आपका आईडी और पासवर्ड क्रिएट होगा। इसके बाद आपकी क्या हो जाएगा, कॉलेजेस को आप लॉक कर दोगे। लॉक करने के बाद आपको क्या होगा कि आपको कॉलेजेस में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका यहाँ पे कॉलेजेस का अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा, ठीक है। सारी डेट्स यहाँ पे पंद्रह बीस से बीस दिन में प्रक्रिया हो जाएंगी। अलॉटमेंट लेटर आने के बाद आपको कॉलेजेस में फीस जमा करानी, जैसे आपको पता है पचास हज़ार सात सौ रुपये यहाँ पे pvft की फी लगती है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट तरीके से जमा करानी होती है, फिर कॉलेज में जाकर आपका एडमिशन होता है। तो इतनी प्रक्रिया आपकी डाहेट और pvft की दोनों की रहने वाली है। तो जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने यहाँ पे आपको बता दी, बहुत मैटर करती है। तो बस वेट करो, documents को प्रिपेयर करके रखो। एनी डाउट हो, एनी क्वेश्चन हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इंस्टा, टेलीग्राम, जहां भी आप जुड़ना चाहो जुड़ सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। अगर आपको कुछ भी भाई इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक जरूर करना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, है ना, और ऐसा माहौल क्रिएट करें कि महिलाएं आपके साथ जो है सुरक्षित महसूस करें, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।